कल भी खुल कर साथ खड़े थे, आज भी खुल कर साथ खड़े हैं, कैसा भी दौर आए लेकिन हम राहुल के साथ खड़े फियासत के दिये सब के हवाले न करो, मुल्क भिक जाता है एक शक्स की नादानी से इस शक्स की नादानी से देश विक रहा है, लोगतंत्र मटिया मेट हो रहा है, संविधान को कुछला जा रहा है, वहम तमाम सांसर तयार है, ले लीजे हमारी सदसता लेकिन हम रुकने वाले नहीं हैं, हम जुकने वाले नहीं हैं माफी तो तुम मांगो, माफी तो तुम मांगो, अब अधेरों की कोक से निकलने वाले ये सोचते थे कि कोई जुगनू बचा नहीं है, जल्म है कि जल्म को कहता हूँ, साफ जल्म, क्या जल्म कर रहा हूँ, मुझे मार दीजिये कहा गया है, सुना गया है, कोई न बोले जबां दराजों को मश्वरा है, कोई न बोले अजीव लुकनत पसंद हाकिम से वास्ता है, जो चाहता है, जो सोचता है, कोई न बोले हमारी दाई तरफ इस सदी का सबसे बड़ा फकीर सोया हुआ है मैं उनकी समाधी से बिलकुल करीब खड़ा हो करके संकल्प सत्याग्रा में मेरी आँखों के सामने तप्ती दोपहरी में बड़ी तादाद में मौझूद कांग्रेस पार्टी के सिपाहियों को सलाम करता हूँ नौरात्री चल रही है रमजान चल रहा है मैं रोजे की हालत में हूँ आप तमाम साथी ऐसे होंगे जिन्होंने नौरात्री के बरत रखे होंगे और इस पवित्र सब्ताह के बीच में हम खड़े हैं एक हाकिम की सनक के से उपजे हुए एक फैसले के खिलाफ दोस्तो भारत के लोकतंत्र के लिए एक मुश्किल लम्हा है याद करिए जब हाकिम की सनक की वज़ा से आप लाइनों में लग करके अपने पैसे बदलवाने के लिए बैंकों के साथियों से विन्ती कर रहे थे चरौरी मिन्नत कर रहे थे तब सबसे बड़ी आवाज बनके कौन बोल रहा था राहुल गांधी नतीजा क्या निकला उनकी स्पीजी सुरक्षा वापस ले ली गई याद करिये जब गबर सिंग टैक्स लगा करके छोटे ब्यापारियों को बरबाद करने का सपना पाला था इस सरकार ने तो सबसे मजबूत आवाज बनके कौन बोल रहा था राहुल गांधी नतीजा क्या निकला हजारों करोन रुपे खर्च करके उनके पीछे ट्रोल आर्मी लगा दी गई उनकी इमेज खराब करने के लिए जितने तरीके अपना सकती थी भारती जनता पार्टी उसने अपनाया याद करिये याद करिये कि जब राफेल के मुद्दे पर राफेल में हुई लूट के खिलाफ एक अकेला शप्स पूरे देश में खड़ा हो करके चौकीदार से पूछ रहा था कि आपकी चौकीदारी का सवाल है बताईए सच्चाई क्या है तब उनके पीछे पच्पन घंटे उन्हें एडी के आफिस में बिठा करके पूछ ताच की गई मेरे भाई उस शक्स ने क्या गुना किया क्या कुसूर है उनका उनका कुसूर इतना है कि जब देश में नफरते सर चड़ करके बॉल रही थी तो उस शक्स ने कहा कि मैं भारत जोडने के लिए अपने पेर के च्छालों की परवाह किये बगएर 4000 किलो मिटर चलूँगा ये कुसूर है राहुल गांधी का कि वह एक शहीद पिता के बेटे हैं ये कुसूर है उनका कि उनकी दादी ने इस देश की मिट्टी के लिए अपने खून का एक एक खत्रा कुर्बान कर दिया ये कुसूर है उनका आज भारते अंता पार्टी के लोग हाउस में खड़े होकर के सदन शुरू होते ही माफी मांगो बढ़ती हुई महंगाई के लिए माफी मांगो अच्छे दिन के धूटे वादों के लिए माफी माघो माफी तो तुम माँगो और अगर तुम यह के घता हो कि राहुल गांदी ने विदेश में जा कर भारत का अप्मान किया तो प्रधान मंत्री जी मैं आप से पूछना चाहता हूँ कि जब दोहा में, शंगाई में, कैलिफॉर्निया में, अमेरिका में खड़े हो करके आप कह रहे थे कि भारत तो सपेरों का देश है, भारत में पैदा होना तो पाफ है, प्रधान मंत्री जी माफी तो आपको मांगनी च और एका एक हमने सी पी पी आफिस में देखा कि राहुल गांधी जी को दो साल की सजा दे दी गई, उन लमहों में मेरी आँख में आसू थे, मैं शायर हूँ तो मैं भाउक हूँ, शायद इसलिए मेरी आँखे नम हो जाती हैं ऐसे लमहों में, आज जब प्रियंका जी बोल होते हैं, उन्हें जीस तुपे हैं हक, मैं फूल बाटता हूँ, मुझे मार दीजिए, फिर उसके बाद हिंदुस्तान वालों, फिर उसके बाद शहर में नाचेगा हूँ का शोर, फिर उसके बाद शहर में नाचेगा हूँ का शोर, मैं आखरी सदा हूँ, मुझे मार दीज मेरे भाई इस देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए जो सबसे बड़ी आवाज है इस देश के उसको मारने की उसको कुचलने की जो कोशिश है उसके खिलाफ आपको खड़ा तो होना पड़ेगा आपको बोलना तो पड़ेगा मैं कभी-कभी सोचता हूं कि जब मैं कभी के साथ इस तरह की अपमान जनक बाते की जा रही है और देश खामोश बैठा है महबबत है पार्टी से लेकिन नया पाने की चाहत में पुराना छूट जाता है तुझे अपना हूं तो मुझसे जमाना रूट जाता है महबबत पढ़ने लिखने में बहुत आसान है लेकिन म महबबत को निभाने में पसीना छूट जाता है मैं जानता हूं कि आप पसीने के बीच भी आप तप्ती दोपहरी के बीच भी यहां बैठे हैं क्यों क्योंकि आपके मन में पीड़ा है आप देख रहें कि लोकतंत्र को किस तरह से कुछला जा रहा है मेरे भाई ये एक आगे बढ़कर के देश के एक एक जक्ति के ऊपर बात आ गई है एक ऐसी आवाज जो आपके लिए संसत में बोल रही थी कुसूर क्या था उन्होंने प्रधान मंत्री जी के भ्रस्टाचारी मित्रों के खिलाफ आवाज उठाई उन्होंने पूछा कि 20,000 करोन रुपया कहा से आया अडानी की कमपनियों में उन्होंने पूछा कि नीरो मोदी ने ललित मोदी ने मेहुल चौकसी ने जो इस देश को लूटा है उसका जवाब प्रधान मंत्री जी को देना पड़ेगा अगर प्रधान मंत्री जी इतना कहने से आप राहुल गांदी जी की सदस्ता ले ये सियासत के दिये सब के हवाले न करो मुल्क बिक जाता है एक शक्स की नादानी से इस शक्स की नादानी से देश बिक रहा है लोकतंत्र मटिया मेट हो रहा है संविधान को कुछला जा रहा है और वो आखरी सदा जो साथ फरवरी को गूजी थी पारलियामेंट में उसको भी खामोश करने के लिए उसे संसत से निकाल दिया गया है, मैं देश से कहना चाहता हूँ, कि उन्होंने राहुल गांदी जी को संसत से निकाल दिया है देश सुने इस बात को कि नरेंद्र मोदी जी और उनकी सरकार ने सामदाम दंड भेद इस्तेमाल करके राहुल गांदी को संसत से निकाल दिया है अब देश के उपर फैसला है उन्होंने संसत से निकाला है देश के लोगो राहुल गांदी को अपने दिल में रखो, अपने दिल में बिठाओ निकलो पूरे देश में करो सत्यागरा, देखते हैं इस हुकूमत की तानशाही में कितनी ताकत है अगर कॉंग्रेस का एक एक कारकरता जो अपने घरों पर कहीं बैठा हुआ है मैं उससे भी आवान कर रहा हूँ कि राहुल गांधी से बढ़ करके ये मसला इस देश के लोकतंत्र तक आ गया है इसे बचाईए और राहुल जी शायद अपने घर पर होंगे यहां हम हजारों की तादात में उनको समर्थन देने के लिए जुटे हैं मैं तो बस इतना कह रहा हूँ कि मेरे भाई आपको एक बात समझनी है और वो ये है कि इस मुश्किल वक्त में हमें राहुल जी से ये कहना है कि लहु में भीगे तमाम मौसम गवाही देंगे कि तुम खड़े थे एक आखरी नजम सुना करके मैं आपसे विदा लूँगा कि लहु में भीगे तमाम मौसम गवाही देंगे कि तुम खड़े थे सहर का सूरज गवाही देगा कि जब अंधेरों की कोक से निकलने वाले ये सोचते थे कि कोई जुगनू बचा नहीं है तो तुम खड़े थे तुम खड़े थे तुम्हारी आँखों के ताक्चों में जलती मशालों ने नई मनाजिल हमें दिखाई तुम्हारे भाई तुम्हारी बहने तुम्हारी माएं तुम्हारी मिट्टी का जर्रा जर्रा गवाही देगा कि तुम खड़े थे हमारी धर्थी के जिसम से जब हवस के मारे ये सोच दे थे कि सियाह जोंकों की तरह चिम्टे तो तुम खड़े थे तुम्हारी हिम्मत तुम्हारी अजमत और इस तकामत तो वो हिमाले है कि जिसकी चोटी तलक पहुँचना ना पहले बस में रहा किसी के ना आने वाले दिनों में होगा सो आने वाली तमाम नसलें गवाही देंगी कि तुम खड़े थे कि तुम खड़े थे हम तमाम लोग, मैंने कहा ना बहुत सारे लोग यहां बरत रख करके आवे हैं, मैं रोजे से हूँ, हम तमाम लोग इस देश के लोवतंत्र को बचाने के लिए, राहुल गांधी जी के साथ हलल एलान खड़े हैं, खड़े रहेंगे, और एक एक सांस तक उनके साथ खड़े र आज भी खुल कर साथ खड़े हैं, कैसा भी दौर आए लेकिन हम राहुल के साथ खड़े हैं, शुक्रिया